हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल साईफाई Study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग भिन्न का जोड़ घटाना करना एक साथ सीखने वाले हैं। यानी भिन्न का जोड़ और घटाना एक ही प्रश्न में जब दोनों आ जाए तो उस प्रश्न को कैसे हल करते हैं, यह इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। यहाँ पे प्रश्न में देख सकते हैं कि यहाँ पे जोड़ का चिन्ह है और यहाँ पे घटाना का चिन्ह है, और जब यह दोनों एक ही प्रश्न में आ जाए तो ऐसे प्रश्नों को कैसे हल करते हैं, यह इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। अगर आप पूरा वीडियो देख लेते हैं तो निश्चित ही रूप से आपको भिन्न का जोड़ और घटाना करना बिल्कुल आसानी से आपको आ जाएगा। और यहाँ पे भिन्न का जोड़ और घटाना करना मैं आपको बहुत ही आसान भाषा में सिखाने वाला हूँ, बस आपको वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है, ठीक है। अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तब भी यह वीडियो आपको समझ में आएगा और हिंदी मीडियम के हैं तब भी आपको समझ में आएगा, क्योंकि मैं आपको दोनों भाषाओं में समझाने वाला हूँ। अब आइए प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे प्रश्न आपका है कि एक सही चार बटे पाँच प्लस दो सही सात बटे दस माइनस नौ बटे में पंद्रह, ठीक है। या इसको इंग्लिश में क्या पढ़ेंगे, एक one whole four by five plus two whole seven by ten minus nine by fifteen, ठीक है। अब देखिए, जब ऐसे प्रश्न आए तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यह मिश्रित भिन्न में है, यानी इंग्लिश में इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन कहते हैं। तो यह दोनों मिश्रित भिन्न है, तो मिश्रित भिन्न से उसे हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में यानी विषम भिन्न में उसे बदलते हैं। यहाँ पे जो ऊपर वाला नंबर होता है उसे न्यूमरेटर यानी हिंदी में अंश कहते हैं, नीचे वाले नंबर को डिनोमिनेटर यानी हिंदी में हर कहते हैं। अब इसको हम लोग मिश्रित भिन्न से विषम भिन्न में बदलते हैं। तो देखिए, मिश्रित भिन्न से विषम भिन्न में बदलने के लिए क्या करते हैं कि जो संख्या हर में है उसका यहाँ पे जो नंबर लिखा हुआ है उसमें गुणा करते हैं और अंश को जोड़ लेते हैं। यानी क्या होता है, यहाँ पे देखिए वन और गुणे में फाइव, ठीक है, और प्लस फोर, और बटे में पाँच है तो उसको पाँच लिखे लिख लेंगे, फिर प्लस है तो प्लस, वैसे इसको भी करेंगे तो ये अभी क्या हो जाएगा दो और गुणे में दस और प्लस सात और बटे में दस और फिर क्या है माइनस नौ बटे में पंद्रह। तो इसको हम लोग इस टाइप से लिख लेंगे। अब लिखने के बाद क्या करेंगे, देखिए लिखने के बाद एक का पाँच में गुणा तो पाँच ही होगा, पाँच और चार क्या हो जाएगा नौ हो जाएगा, तो नौ बटे में क्या हो जाएगा पाँच, यहाँ से या नौ बटे में पाँच, फिर प्लस है तो प्लस, यहाँ पे देखिए दस और दो का गुणा होगा तो दस दूनी बीस और बीस और सात को जोड़ लेंगे तो बीस और सात सत्ताईस, तो यह क्या हो जाएगा सत्ताईस बटे में दस और माइनस नौ बटे में पंद्रह यह, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक आप लाइनिंग बिल्कुल आप समझ गए होंगे। आइए इसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं इसको, देखिए यहाँ तक की लाइनिंग को हम लोग लिख लेते हैं, जो लाइनिंग हमने आपको बताया वह पूरा लिख लेते हैं यहाँ तक, ठीक है। यहाँ तक हमने आपको बताया। अब यहाँ से गुणा की लाइन भी हमने बता दिया तो उसको भी लिख लेते हैं, और लिखने के बाद अब आगे की लाइन को समझते हैं, ठीक है, आगे की लाइनिंग को समझते हैं। देखिए यहाँ तक हमने आपको समझा दिया कि यहाँ पे क्या करेंगे, पाँच का एक में गुणा तो पाँच, पाँच और चार नौ, नौ बटे में पाँच, फिर दस का दो में गुणा तो दस दूनी बीस, सात सत्ताईस और बटे में दस है तो दस, ठीक है, फिर माइनस है तो माइनस नौ बटे में पंद्रह। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि जो संख्या हर में है यानी डिनोमिनेटर में, यानी पाँच यहाँ पे पाँच, दस और पंद्रह, इन तीनों का हम लोग लेंगे एलसीएम, ठीक है। पाँच, दस और पंद्रह का क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, लघुत्तम समापवर्त लेंगे। अब एलसीएम जब लेंगे तो एलसीएम इसका तीस होगा। देखिए कैसे, यहाँ पे दिखा देते हैं, पाँच, दस और पंद्रह, इसका एलसीएम लेंगे तो पाँच से भाग देंगे, पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस और पाँच तिहाई पंद्रह, फिर एक और दो से यह एक हो जाएगा यहाँ पे तीन, फिर तीन से कटेगा तो पूरा नीचे क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा। अब इसका गुणा करेंगे पाँच दूनी दस तिहाई तीस, यानी जो एलसीएम आएगा वह क्या आएगा, तीस आएगा। तो यहाँ पे एलसीएम को लिख लेते हैं, एलसीएम आपका हो जाएगा तीस, ठीक है, तीस। अब क्या करते हैं, जो संख्या हर में है, यहाँ पे हर में देखिए क्या है, पाँच है, तो उससे जो एलसीएम आया हुआ है उसमें भाग देते हैं। पाँच से तीस में भाग देंगे तो पाँच छक्के तीस, छः आएगा और उसका गुणा होता है अंश में, यानी नौ, नौ गुणे छः हो जाएगा। तो इसको लिख लेते हैं अब यहाँ पे देखिए नौ गुणे छः, फिर प्लस का चिन्ह है तो यहाँ पे प्लस का चिन्ह लगा देंगे। इसमें भी वही काम करेंगे, दस से भाग देंगे तीस में तो दस तिहाई तीस, तीन आया और उसका सत्ताईस में गुणा कर लेंगे, सत्ताईस गुणे तीन, ठीक है। फिर यहाँ पे भी पंद्रह दूनी तीस, दो आया और अंश में क्या है नौ, तो नौ गुणे दो, तो यहाँ तक का इस लाइन को लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो चीज़ें आपको बताया उसको हमने यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। यहाँ पे फिर से एक बार आपको बता देते हैं, जो संख्या हर में उससे भाग देते हैं तो पाँच छक्के तीस छः बार गया, उसका अंश में गुणा, अंश में नौ है तो नौ गुणे छः, दस यहाँ पे है तो दस से भाग दिया तीस में तो दस तिहाई तीस, तीस तीन आया और उसका अंश में गुणा तो अंश में सत्ताईस है तो सत्ताईस गुणे तीन, फिर माइनस है तो माइनस पंद्रह दूनी तीस, दो आया और अंश में नौ है तो नौ गुणे दो। अब इन सभी का गुणा कर लेते हैं तो नौ और छः का गुणा होगा चौवन हो जाएगा, सत्ताईस और तीन का गुणा होगा तो इक्यासी, चौवन प्लस इक्यासी माइनस अट्ठारह बटे में तीस, इसको लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसको लिखते हैं तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पे चौवन प्लस इक्यासी माइनस अट्ठारह बटे में तीस। अब यहाँ पे जो प्लस में है, देखिए यह दोनों प्लस में है तो इन दोनों को जोड़ लेंगे, यानी चौवन और इक्यासी को जोड़ लेंगे तो चौवन और इक्यासी को जोड़ेंगे तो हो जाएगा एक सौ पैंतीस और माइनस अट्ठारह और बटे में तीस, ठीक है। अब एक सौ पैंतीस में से अट्ठारह जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक सौ सत्रह हो जाएगा और बटे में तीस, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो यहाँ तक की लाइन को लिख लेते हैं, देखिए यहाँ तक की लाइन को लिखते हैं तो यह क्या हो जाएगा, यहाँ पे 135 में से 18 जाएगा तो 117 और 117 बटे में 30, और यही आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे कि भिन्न का जोड़ और घटाना एक साथ कैसे करते हैं। यह पूरा प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। स्टूडेंट्स, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।